नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय आप सभी का ssc adda247 पर स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी विद्यार्थी बहुत अच्छे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने क्लास की। क्लास की शुरुआत करने से पहले एक बार सभी विद्यार्थी जितने भी लोग लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार जल्दी से वीडियो के लिंक को कॉपी करें और जहां तक आपकी रीच है, जिस जिस ग्रुप में आप एक्टिव हैं, जहां तक आप इसे शेयर कर सकते हैं, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए। ये क्लासेस उन सभी स्टूडेंट तक पहुंचनी बहुत आवश्यक है जो तैयारी कर रहे हैं दोस्तों इस वक्त रेलवे एग्जाम की। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। क्लास की शुरुआत करने से पहले आप सभी लोगों से कहूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। मैथ्स की स्पेशल क्लास मैं डेली आपके साथ लेकर जुड़ता हूं। प्लस जितने लोग मेरे साथ लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार जल्दी से सारे लोग, थके तो नहीं हो? हाँ, हो सकता है कल डांस कर करके थक गए हो, अच्छी बात है, लेकिन रंग खेल के भी थकान हो जाती है। चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। एक बार जल्दी सभी लोग शेयर कर दें। अच्छा, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ क्लास की शुरुआत करूंगा। आप सभी को हैप्पी होली, आपके माता-पिता को आ, मैं सादर प्रणाम करता हूं। चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। ठीक है, ये हमारा रेलवे महापैक है। वो सभी विद्यार्थी जो ऑल रेलवे एग्जाम्स, बच्चों आपको पता है आरपीएफ का एग्जाम फॉर्म आने वाला है, एएलपी आ चुका है, कौन टेक्निकल आ चुका है, एनटीपीसी आने वाला, ग्रुप डी आने वाला है। अगर मैं मोटा मोटा बताऊं, एक लाख प्लस वैकेंसीज रेलवे में आएंगी, देख लीजिएगा। तो 2024 रगड़ के रख दो, मेहनत करके रख दो, इतना कि इस बार सिलेक्शन लेकर रहेंगे, कोई रोक नहीं सकता हमको। तो बच्चे जल्दी से जितने लोगों ने अभी तक इस रेलवे महापैक में इनरोल नहीं कराए, जल्दी से इनरोल करा लें। कहां से ज्वाइन करेंगे? इसको ज्वाइन करने के लिए आप सभी को अड्डा 247.com या ऐप पर विजिट करके Y170 coupon code लगा लेना है। जैसे ही बच्चे आप Y170 code लगाएंगे, आपको मिलेगा 80% ऑफ और डबल वैलिडिटी। डबल वैलिडिटी यानी ये महापैक 12 प्लस 12 24 महीने तक वैलिड रहेगा। और दोस्तों अगर आप ऑल रेलवे एग्जाम को एक साथ, जैसे जिस प्रकार ऑल रेलवे एग्जाम के लिए रेलवे महापैक है, ऑल एसएससी एग्जाम की मैं बात करूं तो ऑल एसएससी एग्जाम के लिए आप हमारे एसएससी महापैक में जा सकते हैं। इसके अंदर सारे एसएससी एग्जाम्स हमने कवर किए हैं। ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है? ज्वाइन करने का प्रोसेस ये है कि आप सभी को अड्डा 247.com या ऐप पर विजिट करके Y170 code लगा लेना। कोई भी बच्चा जो पार्थ बैच में पढ़ रहा है यहां पर अगर उपस्थित है तो जरा एक बार कमेंट करके बताओ कि पार्थ बैच में किस तरीके से मैथ पढ़ाई जा रही, आपको 80% ऑफ और डबल वैलिडिटी मिलेगी। और ये महापैक 12 प्लस 12 24 महीने तक वैलिड रहेगा।
ठीक है। ये बस कूपन कोड याद रखो, कूपन कोड लगेगा वाई वन सेवन जीरो, ये कूपन कोड लगेगा, ठीक है। तो जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन किया जल्दी से ज्वाइन कर लें, और वाई वन सेवन जीरो कोड लगाओगे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी मिलेंगे। जैसे मेरा मैथ का Parth batch free of cost मिलेगा, वरदान बैच आपको फ्री मिल जाएगा, आपको रीजनिंग का स्पेशल क्रांति बैच फ्री करा दूंगा। तो सभी, बट कंडीशन ये कि आपको Y one seven zero coupon code लगाना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बेसिक पॉइंट्स के साथ। सबसे पहले बच्चे हम बात करते हैं कि जैसे हम boat and stream की शुरुआत कर रहे हैं, हाँ हालांकि boat and stream में, अच्छा एक बात बताओ, नाव है तो पानी में ही चलेगी, बोलो यस या नो? कहोगे सर बिल्कुल है। अगर, अगर मैं आपसे पूछूं, पूछूं कि वाटर कितने टाइप के होते हैं, कोई बताएगा? आपने दो टाइप के वाटर देखे होंगे, या तो किसी तालाब का पानी देखा है, अगर आप किसी तालाब के पानी को देखते तो बिल्कुल स्थिर पानी होता है, ये बिल्कुल स्थिर पानी है। तालाब के पानी में अगर आप नाव चलाते हैं, तालाब के पानी में अगर बेट, ये नाव, ये नाव है, तालाब के पानी में आप नाव चला रहे हैं, तालाब के पानी में अगर आप नाव चलाते हैं, तालाब का पानी कैसा होता है? स्टिल वाटर होता है। क्या होता है? स्टिल वाटर होता है। हिंदी में कहें तो शांत जल होता है, शांत जल होता है। अच्छा, स्टिल वाटर में, शांत जल में जो नाव की गति होती है, शांत जल में जो नाव की गति होती है, वही नाव की क्या होती है? एक्चुअल स्पीड होती है, यानी वास्तविक चाल होती है। यही आपकी क्या होती है? वास्तविक चाल होती है, एक्चुअल स्पीड होती है। शांत जल में, इस स्टिल वाटर में जो नाव की स्पीड होती है वो आपकी क्या होती है? स्टिल वाटर में जो आपकी स्पीड होती है वो आपकी एक्चुअल स्पीड होती है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? पहले कॉन्सेप्ट समझ लो, फिर क्वेश्चंस कराऊंगा भर भर के। देखो, लेकिन अब दूसरी कंडीशन क्या है? आप अपनी नाव को लिए और किसी नदी में चले गए, ये एक नदी है। अच्छा, नदी में क्या होता है? करंट होता है, करंट यानी स्ट्रीम यानी धारा होती है। अब देखो, जैसे ये नाव है, अब आपके पास दो कंडीशन है। नदी किसी ना किसी एक डायरेक्शन में बह रही होगी, मैंने इस तरफ नदी बहा दिया, आपकी इच्छा है आप इस तरफ बहा दो, आपकी नदी, मेरी इधर नदी है, हम इधर ही बहाएंगे, मेरी इच्छा है, कोई कुछ नहीं कर सकता, तुम्हारी नदी हो तुम इधर बहा सकते हो। चलो आगे बात करते हैं। जैसे ये एक रिवर है, ये बच्चे एक रिवर है, तो अभी कमेंट लेंगे सबके, हर एक डाउट को लूंगा, पहले पढ़ लो यार, बिल्कुल जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर दो इस क्लास को अक्षय मैथ्स गुरु टेलीग्राम पे, जिस जिस टेलीग्राम फेसबुक पे हो एक बार जल्दी जल्दी शेयर कर दो, ठीक है। अब देखो हमारे पास दो कंडीशन है, या तो हम नाव को लेके धारा की दिशा में यात्रा कर लें, या तो हम नाव को लेके धारा की दिशा में यात्रा कर लें, या बच्चे हम नाव को लेके धारा के विपरीत यात्रा कर लें, या तो हम नाव को लेके धारा के विपरीत यात्रा कर दें। यही तो दो कंडीशन होती। कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट। अब जरा ध्यान से देखो, मैंने लेट कर लिया स्पीड ऑफ बोट, मैंने मान लिया कि speed of boat in still water, Hindi में बता रहा हूं, शांत जल में नाव की चाल। मान लिया मैंने speed of boat in still water कितना है, एक्स किलोमीटर पर आवर है। अच्छा, स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितना है, मैंने मान लिया स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितना है, मैंने मान लिया स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितनी है, वाई किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, देखो मैंने मान लिया कि शांत जल में नाव की गति x kilometre प्रति घंटे और धारा की गति y kilometre प्रति घंटे। ध्यान से देखो, मैंने मान लिया शांत जल में नाव की गति x kilometre प्रति घंटे तथा धारा की गति y kilometre प्रति घंटे है, मैंने मान लिया। अब जरा ध्यान से देखो, अब यहां पर दो कंडीशन है, या तो आप धारा की दिशा में जाओगे या तो बेटे आप धारा के विपरीत जाओगे। अगर आप धारा की दिशा में जाते हो तो उसे हम कहते हैं डाउन स्ट्रीम, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, डाउन स्ट्रीम। अगर आप धारा की दिशा में जाते हो तो इसे हम कहते हैं डाउन स्ट्रीम। तो डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड क्या होती है, ये होती है x plus y kilometre per hour, x plus y kilometre per hour. अगर आप धारा की दिशा में जाते हो तो आपकी स्पीड क्या होती है, x plus वाई किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। अगर बेटे आप धारा के विपरीत जाते हो, ये डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है धारा की दिशा में, इसका मतलब होता है धारा की दिशा में, धारा की दिशा में नाव की चाल कितनी है, x plus Y हो जाए। क्यों? धारा की दिशा में जाते हो तो धारा आपको सपोर्ट करती तो आपकी स्पीड बढ़ जाती है, कितनी, जितनी धारा की स्पीड है। अगर आप धारा के विपरीत जाते हो तो जिसे हम कहते हैं अप स्ट्रीम, क्या कहते हैं, अप स्ट्रीम। अप स्ट्रीम का मतलब होता है धारा के विपरीत, धारा के विपरीत आपकी चाल होती है, नाव की चाल माइनस धारा की चाल, यानी x माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटे। ये होता है धारा के, धारा के विपरीत, विपरीत, ठीक है, धारा के विपरीत नाव की चाल, धारा के विपरीत नाव की चाल, धारा के विपरीत नाव की चाल, अगेंस्ट द स्ट्रीम कहते हैं इसे। क्लियर हो गया? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है किसी भी? देखो देखो मैंने अगर बोट की speed x kilometre per hour है, स्ट्रीम की स्पीड y kilometre per hour है, अगर आप डाउन स्ट्रीम जाते हो तो डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड होती है x plus y. Down stream का मतलब होता है टुवर्ड द स्ट्रीम, मतलब धारा की दिशा में, तो धारा की दिशा में आपकी चाल होती है x प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटे। अगर आप धारा के विपरीत जाते हो तो आपकी स्पीड क्या होती है, x माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटे। क्लियर हो गया? इतना नोट कर लो, अगर ये क्लियर होगा तभी क्वेश्चंस बच्चे बनेंगे आपके।
अगर आपने इस चीज को ध्यान से नहीं लगाया तो फिर क्वेश्चन नहीं बनेंगे आपके। चलिए हो गया, नोट कर लिया आप सभी लोगों ने प्रॉपर। किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं? चलो वेरी गुड। आगे देखो, एक क्वेश्चन लगाओ। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे क्या कहा, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने क्या कहा, बोट की स्पीड कितनी है, बोट मतलब नाव, इन स्टिल वाटर। जब भी मैं बोट की बात करता हूं तो that's means मैं बात कर रहा हूं in still water. In still water मान लो बोट की स्पीड कितनी है, 20 किलोमीटर प्रति घंटे है। अच्छा, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, 5 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, 5 किलोमीटर पर आवर। आपको डिस्टेंस कवर करनी है 1500 किलोमीटर, 1500 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करनी डाउन स्ट्रीम। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है धारा की दिशा में। अगर डाउन स्ट्रीम आपको 1500 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करनी तो बताओ कितना टाइम लगेगा, ये क्वेश्चन बच्चे आपसे पूछा गया। अगर डाउन स्ट्रीम बेटे आपको जाना है 1500 किलोमीटर तो कितना समय लगेगा, बहुत जल्दी से बताओ क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है धारा की दिशा में। नाव की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटे, धारा की चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटे, धारा की दिशा में 1500 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। देखो टाइम किसके बराबर होता है, क्योंकि सर टाइम बराबर हो जाता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। टाइम किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होता है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? कहोगे सर बिल्कुल। अच्छा डिस्टेंस आप कितना कवर कर रहे हो? कहोगे सर डिस्टेंस हम कवर कर रहे हैं गुरुजी 1500 किलोमीटर। कितना कवर कर रहे हो? डिस्टेंस हम कवर कर रहे हैं 1500 किलोमीटर। जिस प्रकार ट्रेन में, मैंने अभी आपको ट्रेन पढ़ाई कल, मैंने ट्रेन में सबसे पहले ये देखते ट्रेन किसको पार कर रही है, ठीक उसी प्रकार यहां पर हम क्या देखते हैं, यहां पर हम ये देखते हैं कि नाव किस तरफ यात्रा कर रही है, किधर यात्रा कर रही है, डाउन स्ट्रीम। डाउन स्ट्रीम का मतलब धारा की दिशा में। तो धारा की दिशा में बेटे आपकी चाल होती नाव की चाल प्लस धारा की चाल, 20 और 5 25, 25 किलोमीटर प्रति घंटे, 25 छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ यानी 60 घंटे का समय लगेगा। 60 घंटे का बेटे समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? 60 घंटे का बेटे समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? अगर डाउट है आप पूछ सकते हो। प्रॉपर क्लियर है, एक एक स्टेप आपको क्लियर है सभी बच्चों को। चलिए एक क्वेश्चन और करो बच्चों, मैं तब तक आगे नहीं बढ़ूंगा जब तक आपको एक एक चीज क्लियर नहीं कर दूंगा। मैंने बत-, देखो मैंने कहा बोट की स्पीड कितनी है। बोट अगर मेरे, मैं बोट बोल रहा हूं इसका मतलब that's means कि मैं बात कर रहा हूं इन स्टिल वाटर, शांत जल में। मैंने मान लिया शांत जल में नाव की गति कितनी, कहोगे सर शांत जल में नाव की गति आपको दे दी मैंने 18 किलोमीटर प्रति घंटे।
ठीक है, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? कहोगे सर स्ट्रीम की स्पीड मैंने आपको दे दिया दो किलोमीटर प्रति घंटे। आपको डिस्टेंस कवर करनी अड़तालीस सौ किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करनी अप स्ट्रीम। अप स्ट्रीम का मतलब क्या होता है? अप स्ट्रीम का मतलब क्या होता है बच्चे जल्दी से बताओ, धारा के विपरीत, अगेंस्ट the stream. तो बताओ कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा बच्चे जल्दी से बताइए कितना समय लगेगा आपको अप स्ट्रीम डिस्टेंस कवर करनी कितनी, अड़तालीस सौ किलोमीटर, कितना समय लगेगा जल्दी से बताइए। चलिए मैं आप लोग कमेंट्स भी लेता हुआ चलूंगा, आ, आप सभी लोग कमेंट्स भी लेता हुआ चलूंगा। एक बार जल्दी सभी लोग शेयर कर दो, जल्दी से एक बार शेयर कर दो, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। जल्दी से बच्चे एक बार शेयर कर दो, मैं आगे बढ़ता हूं। चलो जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर दो, मैं आगे बढ़ता हूं। चलो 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 चलो, देखो हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चलिए जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए आपको क्या कह रहा है, डिस्टेंस आप कितना कवर कर रहे हो, अड़तालीस सौ किलोमीटर, कितना टाइम लगेगा? टाइम किसके बराबर होता है बच्चे ये बताओ, टाइम किसके बराबर होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होता है। बोलो क्लियर कि नहीं? टाइम किसके बराबर होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होता है। डिस्टेंस कितना कवर करो, अड़तालीस सौ किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करो, कितनी देर किधर कवर करो, धारा के विपरीत। अड़तालीस सौ किलोमीटर जा रहे हो धारा के विपरीत, धारा के विपरीत आपकी चाल होती नाव की चाल माइनस धारा की चाल। अट्ठारह में से दो गया कितना, सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, यानी कितना होगा, तीन सौ घंटे का समय लगेगा, तीन सौ घंटे का समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? तीन सौ घंटे का समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? किसी भी स्टेप पर जरा सा भी कोई डाउट है? अब सुनो ध्यान से, बहुत ध्यान से देखो। जैसे बच्चे मैंने आपसे क्या कहा, अगला क्वेश्चन ध्यान से लगाइएगा, देखते हैं आपने कितना सीख लिया। आपको मैंने दिया बोट की स्पीड कितनी है, मैंने बोट की बात कर रहा हूं, that's mean कि मैं बात कर रहा हूं in still water. In still water boat की स्पीड कितनी कहोगे sir, in still water boat की स्पीड है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे। स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? स्ट्रीम की स्पीड कितनी है बच्चे? स्ट्रीम की स्पीड है पांच किलोमीटर प्रति घंटे। ध्यान से सुनना, ठीक है। बोट की स्पीड है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे, स्ट्रीम की स्पीड है पांच किलोमीटर प्रति घंटे। मुझे सुन भर लोगे ना तो boat and stream क्लियर हो जाएगा, boat and stream के सारे क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे। अब सुनो ध्यान से, बोट की स्पीड है 15 किलोमीटर प्रति घंटे, स्ट्रीम की स्पीड है 5 किलोमीटर प्रति घंटे। आपको डिस्टेंस कितनी कवर करनी, 60 किलोमीटर। 60 किलोमीटर की डिस्टेंस आना और जाना है, तो बताओ कितना समय लगेगा। अप डाउन करना है, अप डाउन है, 60 किलोमीटर की डिस्टेंस आने और जाने में, आने और जाने में अप डाउन में कितना समय लगेगा बताओ, कैसे निकालोगे। जैसे बच्चे मैंने आपसे क्या कहा, ये एक सर्टेन डिस्टेंस है, कितनी, 60 किलोमीटर है, 60 किलोमीटर की डिस्टेंस है। ये एक रिवर है और आपको बोट की स्पीड कितनी है, कहोगे सर बोट की स्पीड है 15, ये रिवर है किसी ना किसी एक डायरेक्शन में बहेगी, आपकी मर्जी, आपकी रिवर जिस टाइप चाहो उस साइड बहाओ। हाँ हमारी नदी है, हम इस तरफ बहाएंगे, हमने इधर बहाया है, आपकी इच्छा आप इधर बहाओ, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे आंसर पे, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, कह रहा अप डाउन में आने और जाने में 60 किलोमीटर अप डाउन यानी आने और जाने में कितना समय लगेगा। देखो पहले मान लो आप 60 किलोमीटर जा रहे हो, तो जब 60 किलोमीटर जाओगे तो कितना समय लगेगा। टाइम किसके बराबर होता है, टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। टाइम किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होता है। डिस्टेंस आप कवर कर रहे हो 60 किलोमीटर, डिस्टेंस कितना कवर कर रहे हो 60 किलोमीटर, और जा किधर रहे हो, धारा की दिशा में। जा किधर रहे हो, धारा की दिशा में। जा किधर रहे हो, धारा की दिशा में। तो धारा की दिशा में आपकी चाल होती नाव की चाल प्लस धारा की चाल। धारा की दिशा में आपकी चाल होती नाव की चाल प्लस धारा की चाल। 15 और 5 कितना होगा, 20, 20 किलोमीटर प्रति घंटे। अब गए 60 किलोमीटर हो तो आओगे भी 60 किलोमीटर। मैंने क्या बोला, अगर गए 60 किलोमीटर हो तो आओगे भी तो बेटे 60 किलोमीटर। लेकिन एक चीज समझो, लेकिन एक चीज समझो, गए किधर हो, गए आप धारा की दिशा में, तो जब आप वापस आओगे तो आप धारा की विपरीत यात्रा करोगे, है कि नहीं है? बिल्कुल। जब आप धारा की विपरीत यात्रा करोगे तो आपकी स्पीड होगी नाव की चाल माइनस धारा की चाल। 15 में से 5 गया कितना, 10, तो कितना होगा, 20 तिहाई 60, 10 छक्का 60, 6 3 9, 9 घंटे का समय लगेगा। 9 घंटे का समय लगेगा। कितना समय लगेगा, 9 घंटे का समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या लाडलो किसी भी स्टेप पर कोई डाउट? यार आप लोग लाइक और शेयर ही नहीं कर रहे हैं। जल्दी से एक बार, जल्दी से एक बार सभी विद्यार्थी सेशन को लाइक और शेयर कर दें। जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर दें। चलिए इतना क्लियर हो गया सभी बच्चे को? क्या इतना क्लियर हो गया सभी बच्चे को? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? अगर डाउट है तो आप पूछ सकते हो प्रॉपर। अगर आप इतना सीख गए तो अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराता हूं और उसके बाद नए कॉन्सेप्ट को आपको सिखाऊंगा। चलिए एक बार जल्दी से सभी लोग लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। चलिए तो भैया पहला क्वेश्चन क्या है आज की क्लास का, लो बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखते हैं आपने कितना सीखा, देखते हैं आपने कितना सीखा। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए जल्दी से। क्वेश्चन क्या कह रहा है पढ़ो। A boat can travel with a speed of 13 kilometer per hour in still water. If the speed of stream is 4 kilometer per hour, find the time taken by boat go to 68 kilometer downstream. कह रहा 68 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में कितना समय लगेगा बताओ। देखो कैसे करोगे, आपको पता है बच्चे बोट की स्पीड कितनी है। बोट सुनते ही आपके दिमाग में आना चाहिए इन स्टिल वाटर। सर ने बोट बोला, that's means कि वो इन स्टिल वाटर बात कर रहे हैं। कितनी स्पीड है? 13 किलोमीटर पर आवर। अच्छा, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? स्ट्रीम की स्पीड है 4 किलोमीटर पर आवर। तो बताओ टाइम कितना लगेगा, टाइम कितना लगेगा बताओ। टाइम किसके बराबर होता है, कितना डिस्टेंस कवर कर रहे हो? 68 किलोमीटर। डिस्टेंस कितना कवर कर रहे हो? 68 किलोमीटर। बताओ कितना टाइम लगेगा, यही तो आपसे पूछा गया है। कहोगे सर बिल्कुल। टाइम किसके बराबर होता है? टाइम बच्चे बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। डिस्टेंस कितना कवर कर रहे हो? 68 किलोमीटर। अच्छा, 68 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर, किस तरफ यात्रा कर रहे हो? कहोगे सर डाउन स्ट्रीम जा रहे हैं। किधर जा रहे हो? डाउन स्ट्रीम यात्रा कर रहे हो। तो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड क्या होती है? डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड होती है बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। तो 13 और 4 17, 17 चौको 68, 4 घंटे का समय लगेगा, 4 घंटे का समय लगेगा, 4 घंटे का बेटे समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? जल्दी से बताओ यस सर क्लियर। सारे बच्चे एक बार बताएं यस सर क्लियर। जल्दी से सभी बच्चे एक बार बताएं यस सर क्लियर।
सभी बच्चे एक बार बताएं यस सर क्लियर। क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट, किसी भी स्टेप पर कोई डाउट, यस या नो? प्रॉपर क्लियर है? Proper clear? चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए, समय सीमा आपकी स्टार्ट, बताइए। क्वेश्चन कह रहा a person can row his boat in still water at a speed of 20 kilometre per hour. If the speed of stream is 4 kilometer per hour, then how long will he take to cover 40 kilometer against the stream? मतलब शांत जल में नाव की चाल कितनी है? 20 किलोमीटर प्रति घंटे। धारा की चाल कितनी? 4 किलोमीटर प्रति घंटे। धारा के प्रतिकूल 40 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? धारा के प्रतिकूल 40 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, ये आपसे पूछा गया। देखो कैसे करोगे, आपको टाइम पूछा गया कि बताओ धारा के प्रतिकूल 40 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। लाडलो एक बात बताओ, टाइम किसके बराबर होता है? कहोगे सर डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होता है। टाइम किसके बराबर होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होता है। अच्छा, डिस्टेंस कितना कवर कर रहे हो? 40 किलोमीटर। और किस तरफ यात्रा कर रहे हो पहले ये बताओ। स्पीड नाव, जिस प्रकार ट्रेन में मैंने आपको पढ़ाया, ट्रेन में सबसे पहले ये देखा करो ट्रेन किसको पार करती है, ठीक उसी प्रकार बोट ऑन स्ट्रीम में ये देखा करो कि बोट किस ओर यात्रा कर रही है, बोट किस ओर यात्रा कर रही है, पहले ये देखा करो। बोट किधर जा रही, धारा की दिशा में, तो धारा की दिशा, सॉरी धारा के विपरीत, तो धारा के विपरीत आपकी चाल होगी नाव की चाल माइनस धारा की चाल, 20 माइनस 4, तो 40 बटे 16, 8 दूनी 16, 8 पंच चालीस, दो दूनी चार, 2.5 आवर्स का समय लगेगा, 2.5 आवर्स का समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? प्रॉपर एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? अभी क्वेश्चंस करेंगे, पहले कॉन्सेप्ट सीख लो, कॉन्सेप्ट सीख लो, क्वेश्चन खूब करेंगे। चलिए पहले बताइए इतना क्लियर हर एक बच्चे को अच्छे से क्लियर हो गया? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? प्रॉपर क्लियर है, एक एक चीज क्लियर है? चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। समय सीमा आपकी स्टार्ट, बताइए जल्दी से, समय सीमा बच्चे आपकी स्टार्ट है, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से। Good morning, good morning sir. कोई और मेथड? पगला गया, इतना तो आसान है।
चलिए देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, शांत स्थिर जल में नाव की गति 5 किलोमीटर प्रति घंटे, प्रवाह मतलब धारा की गति 3 किलोमीटर प्रति घंटे। यदि धारा के प्रतिकूल एक निश्चित दूरी तक जाने में 8 घंटे का समय लगता है तो समान दूरी को धारा के अनुकूल तय करने में नाव को कितना समय लगेगा? समान दूरी धारा के अनुकूल तय करने में कितना समय लगेगा, यह आपसे पूछा गया। कैसे करोगे? देखो ध्यान से, बहुत आसान तरीका है। आपको पता है बोट की स्पीड कितनी है भैया, आपको यह दिया गया कि बोट की स्पीड कितनी है in still water. In still water मतलब शांत जल में नाव की गति कितनी है, कहोगे सर 5 किलोमीटर प्रति घंटे। अच्छा, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, जल्दी से बताओ, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है? 3 किलोमीटर प्रति घंटे। मैंने कहा अच्छा। कह रहा कि धारा के प्रतिकूल एक निश्चित दूरी तय करने में 8 घंटे का समय लगता है। धारा के प्रतिकूल एक निश्चित दूरी तय करने में 8 घंटे का समय लग रहा है। बच्चे ध्यान से समझो, देखो डिस्टेंस कितना कवर करोगे आप ये बताओ। देखो धारा के प्रतिकूल आपकी स्पीड क्या होगी ये बताइए। धारा के प्रति डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। धारा के प्रतिकूल आपकी स्पीड होगी नाव की चाल माइनस धारा की चाल। धारा के प्रतिकूल आपकी चाल होगी नाव की चाल माइनस धारा की चाल। 5 में से 3 गया कितना, 2। टाइम कितना लग रहा है, कितनी देर तक यात्रा कर रहे हो, 8 घंटे तक यात्रा कर रहे हो, तो 8 दूनी 16 किलोमीटर की दूरी आपने तय कर ली। धारा के प्रतिकूल 8 घंटे में आप मात्र 16 किलोमीटर की दूरी तय करेंगे। अब यह पूछ रहा है कि अगर हम यही दूरी धारा के अनुकूल तय करना चाहते हैं तो कितना समय लगेगा। तो धारा के अनुकूल जाने में कितना समय लगेगा, टाइम किसके बराबर, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। डिस्टेंस आप कवर कर रहे हो 16 किलोमीटर, जा किधर रहे हो, धारा की दिशा में, तो धारा की दिशा में आपकी चाल होती नाव की चाल प्लस धारा की चाल, 5 और 3 8, 8 दूनी 16 घंटे, दो आठ दूनी दो घंटे का समय लगेगा, 8 दूनी 16, 2 घंटे का समय लगेगा। अगर धारा के अनुकूल इसी दूरी को तय करोगे तो मात्र 2 घंटे का ही समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? मात्र मात्र बच्चे 2 घंटे का समय लगेगा, मात्र मात्र बच्चे 2 घंटे का समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? यार जल्दी से एक बार लाइक और शेयर करो। नो डाउट मुझे पता है कि बहुत लोग तो अभी उठे ही नहीं होंगे सो के, <laughs> कल का थकान ज्यादा हो जाती है ना। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जल्दी से एक बार लाइक और शेयर भी करते हुए चलो। चलो अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने क्या है, अगला क्वेश्चन बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। इसके बाद फिर मैं टाइप को थोड़ा सा चेंज करूंगा, बताओ जल्दी जल्दी जल्दी।
जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन क्या कह रहा है, शांत जल में नाव की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटे तथा धारा की चाल 2 किलोमीटर प्रति घंटे हो तो धारा की दिशा में 48 किलोमीटर तक जाने और वापस प्रारंभिक बिंदु तक आने में कितना समय लगेगा। धारा की दिशा में, धारा की दिशा में 48 किलोमीटर तक जाने और वापस प्रारंभिक बिंदु तक आने में कितना समय लगेगा, ये आपसे पूछा गया। बहुत ध्यान से देखो मेरे भाई, आप देखो, आपको पता है बोट की स्पीड कितनी है, बोट की स्पीड कितनी है इन स्टिल वाटर। जब भी मैं बोट की बात करता हूं that's means कि मैं बात कर रहा हूं इन स्टिल वाटर, बात कर रहा हूं in still water. In still water boat की स्पीड कितनी, 10 किलोमीटर प्रति घंटे। अच्छा, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, 2 किलोमीटर प्रति घंटे। मैंने कहा अच्छा, 2 किलोमीटर प्रति घंटे। अब कह रहा है कि 48 किलोमीटर आने और जाने में कितना समय लगेगा। जैसे ये एक सर्टेन डिस्टेंस है, 48 किलोमीटर की एक सर्टेन डिस्टेंस है, 48 किलोमीटर की एक सर्टेन डिस्टेंस है, ठीक है। ये एक नदी है, ये एक नदी है, ठीक है, ये एक नदी है, बोलो है कि नहीं? कहोगे सर बिल्कुल। मान लो ये नदी की डायरेक्शन है, इस दिशा में नदी या चल रही, इस दिशा में नदी बह रही है। अब सुनो ध्यान से, इस दिशा में नदी बह रही है, बोलो है कि नहीं? कहोगे सर बिल्कुल क्लियर। अब देखो, अगर आप जा रहे हो 48 किलोमीटर, अगर आप 48 किलोमीटर जाते हो किधर, धारा की दिशा में, अगर आप गए हो 48 किलोमीटर किधर, धारा की दिशा में, कितना समय लगेगा? टाइम किसके बराबर होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर। टाइम किसके बराबर होगा? डिस्टेंस अपॉन स्पीड के बराबर होगा। सुनो ध्यान से, डिस्टेंस आप कितना कवर कर रहे हो? 48 किलोमीटर। जा किधर रहे हो? धारा की दिशा में। 48 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर रहे हो किधर? धारा की दिशा में। कितना समय लगेगा? धारा की दिशा में आपकी चाल होती नाव की चाल प्लस धारा की चाल। धारा की दिशा में आपकी चाल होती नाव की चाल प्लस धारा की चाल। 10 और 2 कितना होगा? 12। 12। देखो धारा की दिशा में आपकी चाल कितनी होती? नाव की चाल प्लस धारा की चाल। 10 और 2 कितना होगा? 12। अगर गए 48 किलोमीटर हो लाडलो तो आओगे भी 48 किलोमीटर। मैंने क्या बोला? अगर गए 48 किलोमीटर हो तो रिटर्न भी 48 किलोमीटर आओगे। लेकिन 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 सुन लो, गए धारा की दिशा में हो, अगर गए धारा की दिशा में तो जब आप आओगे तो आप धारा के विपरीत आओगे, तो धारा के विपरीत आपकी चाल होगी नाव की चाल माइनस धारा की चाल। 10 में से 2 गया कितना है? 8।
तो कितना समय लग गया? देखो कितना समय, बारह चौको अड़तालीस, चार घंटे, आठ छंग आठ छंग अड़तालीस, यानी छह और चार कुल मिलाकर दस घंटे का समय लगेगा। कुल मिलाकर बेटे आपको दस घंटे का समय लगेगा, डी ऑप्शन। कुल मिलाकर बच्चे आपको दस घंटे का समय लगेगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? जल्दी से कमेंट करो यस सर क्लियर। क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? क्या लाडलो किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? अगर डाउट है तो पूछ लो कि सर ये डाउट आ रहा है, प्लीज क्लियर किया जाए। प्रॉपर अच्छे से एक एक पॉइंट क्लियर है, यस या नो? प्रॉपर एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर है, यस या नो? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट आप पूछ सकते हो। प्रॉपर क्लियर है? चलिए अच्छा एक क्वेश्चन ये करके दिखाओ, फिर मैं टाइप को चेंज करूंगा। देखते हैं आपने कितना सीखा, कितना सीखा। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो ये क्वेश्चन बिना पेन पेपर के बनेगा, नहीं क्लियर होंगे तो अभी देखना आधे ज्यादा लोग गलत करेंगे इस क्वेश्चन को। जल्दी से बताइए क्या होगा। क्वेश्चन कह रहा धारा, धारा के अनुकूल नाव की गति, धारा के अनुकूल नाव की गति 18 किलोमीटर प्रति घंटे और धारा की गति 3 किलोमीटर प्रति घंटे, तो धारा के प्रतिकूल 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? धारा के प्रतिकूल 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, यह आपसे पूछा गया। बताओ बताओ, देखो कितना आएगा? चार घंटे, चार घंटे। चलो देखते हैं चार सही गलत है, चार है कि पांच है, पहले डिसाइड करो, चार की पांच। चलो देखो अब एक चीज समझो, यहां पर आपको दिया क्या गया, यहां पर बेटे आपको नाव की गति नहीं है, धारा के अनुकूल नाव की गति है, दोनों में बहुत अंतर है। यहां पर आपको नाव की गति नहीं गिवन है, आपको धारा के अनुकूल नाव की गति पता है। देखो ध्यान से क्वेश्चन कैसे करते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है, देखो धारा के अनुकूल नाव की गति 18 किलोमीटर प्रति घंटे, धारा के अनुकूल का मतलब होता है डाउन स्ट्रीम, समझो डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड क्या होती है? डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड होती है बोट की speed in still water, boat की speed in still water plus stream की स्पीड, ठीक है। डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड क्या होती है? डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड होती है बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड क्या होती है? डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड होती है बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। बोलो है कि नहीं? कहोगे सर बिल्कुल। अच्छा, डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड है कितनी? 18 किलोमीटर प्रति घंटे। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल आपकी स्पीड है 18 किलोमीटर प्रति घंटे।
बोट की स्पीड कितनी है निकालनी है in still water. In still water boat की स्पीड क्या है हम निकाल लेंगे। और इसके बाद बच्चे देखो स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, 3 किलोमीटर प्रति घंटे यहां पर रख दिया, घटा देंगे तो बोट की स्पीड कितनी आ गई, 18 माइनस 3 यानी 15 किलोमीटर प्रति घंटे in still water. In still water boat की स्पीड कितनी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटे। इन स्टिल वाटर बोट की स्पीड कितनी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटे। इन स्टिल वाटर बोट की स्पीड कितनी, 15 किलोमीटर प्रति घंटे। अब सुनो ध्यान से, 15 किलोमीटर प्रति घंटे कह रहा है कि धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल 60 किलोमीटर जाने में कितना, ये, ये जो 15 आई ये 7, सॉरी देखो गड़बड़ बोल दिया मैंने। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड 18 है, बोट की स्पीड निकालनी, धारा की स्पीड 3 है, घटा दिया तो बोट की स्पीड कितनी आ गई, 15 किलोमीटर प्रति घंटे। बोट का मतलब है in still water, in still water boat की स्पीड कितनी, 15 किलोमीटर प्रति घंटे। कह रहा कि धारा के प्रतिकूल 60 किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा। अब देखो टाइम कैसे निकालोगे, टाइम कैसे निकालोगे, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना कवर करो, 60 किलोमीटर, और जा किधर हो, धारा के प्रतिकूल। धारा के प्रतिकूल आपकी चाल होती नाव की चाल माइनस धारा की चाल, तो 60 डिवाइडेड बाई 12, 12 पंचे 60, 5 घंटे। ये आपका करेक्ट आंसर। देखो कितना आसान है क्वेश्चन, लेकिन कॉन्सेप्ट अगर आपको नहीं पता तो ये क्वेश्चंस आपसे नहीं बनेंगे। क्वेश्चन बहुत आसान है लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है। अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं है आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस नहीं बनेंगे बच्चे। मैं फिर कह रहा हूं, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं तो एग्जाम में क्वेश्चंस नहीं बनेंगे। क्लियर हो गया प्रॉपर? एक एक स्टेप आपको अच्छे से क्लियर है, एक एक स्टेप बच्चे आपको अच्छे से क्लियर है, यस या नो? एक एक स्टेप बच्चे आपको अच्छे से क्लियर है, यस या नो? चलिए अब टाइप को थोड़ा सा चेंज करते हैं। देखो यहां पर बच्चे क्या था, मैं फिर से बता देता हूं। यहां पर डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड पता थी। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है कि यहां पर इस 18 में, इस 18 में, में इस 18 में बोट की स्पीड भी है और स्ट्रीम की स्पीड भी है। स्ट्रीम की स्पीड 3 है तो बची हुई 15 बोट की स्पीड होगी, ये है कहने का मतलब। अच्छा अब जरा ध्यान से देखो, मैंने टाइप को थोड़ा सा चेंज किया है। देखो अभी तक आप क्या कर रहे थे, अभी तक आप ये कर रहे थे कि आपको बोट की स्पीड पता थी, आपको स्ट्रीम की स्पीड पता थी, आप डाउन स्ट्रीम यात्रा कर रहे थे, आप अप स्ट्रीम यात्रा कर रहे थे और टाइम निकाल रहे थे। बेसिकली यही क्वेश्चन में आप कर रहे थे। लेकिन अब क्वेश्चन उल्टा पूछेगा, वो कहेगा कि डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड मान लो 60 किलोमीटर प्रति घंटे है, अप स्ट्रीम बेटे आपकी स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटे है, तो बताओ बोट की स्पीड कितनी है और स्ट्रीम की स्पीड कितनी है। तो इसको सीखने के लिए पहले कॉन्सेप्ट को सीख लेना बहुत जरूरी है। क्या देखो, डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है? अभी मैंने बताया, डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। बोट मतलब एक्स, स्ट्रीम मतलब वाई। अप स्ट्रीम का मतलब क्या होता है? अप स्ट्रीम का मतलब होता है बोट की स्पीड माइनस स्ट्रीम की स्पीड। बोट की स्पीड माइनस स्ट्रीम की स्पीड। कहोगे सर बिल्कुल, दोनों को ऐड कर दो। जैसे ही ऐड करोगे तो y और y cancel हो गया, तो d plus u बराबर किसके हो गया? 2x के। तो x बराबर कितना होगा? One by two down stream plus up stream, down stream plus up stream आपकी स्पीड। D plus u किसके बराबर? Down stream plus up stream बच्चे आपकी स्पीड। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या कोई डाउट है? ठीक है, अब देखो सेम इसी को उल्टा कर देते हैं। D बराबर क्या होता है? X plus y, और u बराबर क्या होता है बेटे? X minus y। घटा दो, आपको पता है घटाने पे साइन चेंज होते हैं, अब की x cancel. जिस प्रकार यहां पर y cancel हुआ था, इस बार x cancel हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा? D minus u बराबर किसके हो जाएगा? 2y। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी? One by two d minus u. Y क्या है? स्ट्रीम की स्पीड, x क्या है? बोट की स्पीड। तो इस स्टेटमेंट से आपने क्या सीखा? कह दो सर इन स्टेटमेंट से आपने क्या सीखा? चलिए मैं आपको बताता हूं आपने क्या सीखा। Speed of boat in still water, speed of boat in still water, speed of boat in still water क्या होता है? Speed of boat in still water क्या होता है? In still water, still water, speed of boat in still water क्या होगा? Speed of boat in still water क्या होता है? कहोगे सर ये होता है एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड प्लस अप स्ट्रीम बेटे आपकी स्पीड। शांत जल में नाव की गति क्या होती है? एक बटे दो धारा की दिशा में आपकी चाल प्लस धारा की विपरीत आपकी चाल। समझ गए? डाउन शांत जल में नाव की गति क्या होती है? एक बटे दो धारा की दिशा में आपकी चाल प्लस धारा के विपरीत आपकी चाल। ठीक है, अगर स्ट्रीम की स्पीड की मैं बात करता हूं तो स्ट्रीम की स्पीड क्या होती है? स्ट्रीम की स्पीड होती है एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड माइनस अप स्ट्रीम आपकी स्पीड। अब याद करने का तरीका क्या है? याद कैसे करें? हमेशा याद रखो कि बोट की स्पीड ज्यादा होती है, स्ट्रीम की स्पीड कम होती है, तो बोट में प्लस का साइन आएगा, स्ट्रीम में माइनस का साइन आएगा। लेकिन ऐसा कोई बहुत टफ नहीं है जो आप नहीं समझ पाए हो यहां पर। चलो क्लियर हो गया प्रॉपर, एक एक चीज क्लियर है, एक एक चीज आपको अच्छे से क्लियर है? कहोगे सर बिल्कुल। एक क्वेश्चन कर, कर, करके बताओ, ये नोट कर लिया आप लोगों ने? एक क्वेश्चन करके दिखाओ, एक मिनट, ये नोट कर लो, फिर एक क्वेश्चन करके दिखाओ जल्दी से। नोट कर लिया सभी ने? नोट कर लिया सभी लोगों ने? बोलो।
अब सुनो ध्यान से, एक सिंपल सा क्वेश्चन करके दिखाओ। जैसे बच्चे मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे क्या कहा, बहुत ध्यान से देखो, मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे क्या कहा कि बोट की स्पीड कितनी है। देखो मैंने आपसे कह दिया कि बताओ डाउन, जैसे डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड कितनी है, डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड है 60 किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, सॉरी अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड कितनी है, अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड कितनी है, अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड मान लो दे दी गई 50 किलोमीटर प्रति घंटे। डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड है 60 किलोमीटर प्रति घंटे, अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड है 50 किलोमीटर प्रति घंटे। तो बच्चे ये बताओ कि अप डाउन स्ट्रीम 60 है, अप स्ट्रीम 50 है, तो आप मुझे ये बताओ कि आप ये बताओ कि आ, बोट की स्पीड कितनी है इन स्टिल वाटर, शांत जल में नाव की गति कितनी है, ठीक है, और स्ट्रीम की स्पीड कितनी, ये दोनों चीजें आपसे पूछी, बताओ कैसे निकालोगे, स्ट्रीम की स्पीड कितनी कैसे निकालोगे, जल्दी से बताओ। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है धारा की दिशा में, धारा की दिशा में आपकी चाल है 60 किलोमीटर प्रति घंटे, धारा के विपरीत आपकी चाल है 50 किलोमीटर प्रति घंटे, तो नाव की चाल और धारा की चाल क्या होगी, जल्दी से बताओ। नाव की चाल क्या है, धारा की चाल कितनी होगी, जल्दी से बताओ कैसे करेंगे, ध्यान से समझो कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखो। मैंने मान लिया, देखो बोट की स्पीड कैसे निकालते हो, बोट की स्पीड कैसे निकालोगे in still water, in still water boat की स्पीड कैसे निकालते हैं, इन स्टिल वाटर बोट की स्पीड होती है एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड प्लस अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड, डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड प्लस अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड, तो एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड कितनी 60 और अप स्ट्रीम कितनी 50, कितना हो जाएगा एक बटे दो, छह और पांच ग्यारह, एक सौ दस, डिवाइड कर दो, दो पंचे दस, पचपन किलोमीटर प्रति घंटे, ये क्या है पचपन किलोमीटर प्रति घंटे, ये बोट की स्पीड है। अच्छा स्ट्रीम की स्पीड कैसे निकालोगे, स्ट्रीम मतलब धारा की गति कितनी है एक बटे दो, डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड माइनस अप स्ट्रीम आपकी स्पीड, एक बटे दो, डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड कितनी है 60, अप स्ट्रीम कितनी है 50, कितना आएगा एक बटे दो और इंटू कर दिया बेटे 10, यानी 5 किलोमीटर प्रति घंटे, 5 किलोमीटर प्रति घंटे। कॉन्सेप्ट वाइज एक एक चीज, ये आ गई बोट की स्पीड कितनी 55 किलोमीटर प्रति घंटे, ये 5 किलोमीटर प्रति घंटे आ गई स्ट्रीम की स्पीड। क्या आपको एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया?
क्या कोई ऐसा बच्चा तो नहीं जिसमें कोई भी डाउट है? कोई भी बच्चा किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है आप पूछ सकते हो कि सर ये डाउट आया अभी मेरे को। प्रॉपर एक एक चीज मैंने क्लियर की है, एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक चीज आपको क्लियर होगी। प्रॉपर क्लियर है? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? किसी भी स्टेप पर जरा सा भी कोई डाउट आप पूछ सकते हो। प्रॉपर क्लियर है? चलिए अब क्वेश्चन लगाओ, ठीक है, क्वेश्चन लगाओ, बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन कह रहा है एक व्यक्ति धारा के प्रतिकूल 32 किलोमीटर प्रति घंटे तथा धारा के अनुकूल 48 किलोमीटर प्रति घंटे से जा सकता है, तो धारा की गति कितनी है बताओ? धारा की गति कितनी है? धारा की गति कितनी है बताओ? कह रहा है कि एक व्यक्ति धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल मतलब अप स्ट्रीम आपकी स्पीड है 32 किलोमीटर प्रति घंटे, धारा के अनुकूल आपकी स्पीड है 48 किलोमीटर प्रति घंटे, तो धारा की गति कितनी है? मैं दोनों चीजें बताऊंगा, नाव की गति और धारा की गति। देखो अभी मैंने आपको बताया स्ट्रीम की स्पीड कैसे निकालते, बताओ स्ट्रीम की स्पीड कैसे निकालते हैं, स्पीड ऑफ स्ट्रीम कैसे निकालोगे? स्पीड ऑफ स्ट्रीम, धारा की गति कैसे निकालते हैं? एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड माइनस अप स्ट्रीम आपकी स्पीड, तो एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड कितनी है 48 में से माइनस कर दो, अप स्ट्रीम कितनी है 32, घटा दो, एक बटे दो कितना आ जाएगा? एक बटे दो कितना आ जाएगा? कहोगे सर एक बटे दो, एक बटे दो, बत्तीस माइ अड़तालीस माइनस बत्तीस, आठ में से दो गया कितना है? कहोगे सर छह, यानी कितना आ गया सोलह, ठीक सोलह, दो से कैंसिल कर दो कितना आएगा आठ किलोमीटर प्रति घंटे, आठ किलोमीटर प्रति घंटे, आठ किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड है स्ट्रीम की, आठ किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड स्ट्रीम की स्पीड है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? आठ किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्ट्रीम की स्पीड है, आठ किलोमीटर प्रति घंटे बच्चे आपकी स्ट्रीम की स्पीड है, आठ किलोमीटर प्रति घंटे बच्चे आपकी क्या है स्ट्रीम की स्पीड है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? जल्दी से बताओ यस सर क्लियर। अच्छा यहीं पर अगर वो पूछ देता, यहीं पर बच्चे वो पूछ देता कि बोट की स्पीड कितनी, सॉरी बोट की स्पीड कितनी है इन स्टिल वाटर, तो कैसे निकालते? एक सेकेंड गाइस, हाँ जी राघव सर, चलो हमारे राघव सर हैं जो इवेंट इवेंट बनाते हैं क्लास का, वही प्रॉपर देखते हैं कि सारी क्लासेस टाइम पे हो रही है नहीं हो रही है। चलिए आगे अगर मैं बात कर लेता हूं यहीं पर बोट की स्पीड कितनी, ये कैसे निकालोगे? स्ट्रीम की स्पीड निकाल ली, बोट की स्पीड कैसे निकालोगे? तो बोट की स्पीड इन स्टिल वाटर कैसे निकालोगे? बोट की स्पीड कितनी है इन स्टिल वाटर? कहोगे सर एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड प्लस अप स्ट्रीम बेटे आपकी स्पीड, तो एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड कितनी? कहोगे सर डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड है 48 किलोमीटर प्रति घंटे और अप स्ट्रीम आपकी स्पीड कितनी है 32, तो कितना आ गया एक बटे दो, ये कितना आठ दो दस, आठ और दो दस, चार तीन सात और एक आठ, कितना जाएगा कैंसिल कर दो, कितना 40 किलोमीटर प्रति घंटे, 40 किलोमीटर प्रति घंटे। अब देखो आपको चेक करना आपका आंसर सही आया। बोट की स्पीड कितनी है 40, स्ट्रीम की स्पीड कितनी 8, तो डाउन स्ट्रीम मतलब धारा की दिशा में आपकी चाल होगी 40 प्लस 8 48, अप स्ट्रीम क्या होगी 40 माइनस 8 32। प्रॉपर एक एक चीज क्लियर, एक एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो गया, यस या नो, या किसी भी स्टेप पर कोई डाउट रह गया है? प्रॉपर एक एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर है। अगर क्लियर हो गया तो एक बार जल्दी से सभी लोग बताएं यस सर क्लियर। और क्लास अच्छी लग रही तो लाइक और शेयर भी करते हुए चलो, सारे बच्चे क्लास को लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन कह रहा है एक व्यक्ति धारा के प्रतिकूल 7 घंटे में 42 किलोमीटर की दूरी तय करता है तथा धारा के अनुकूल 4 घंटे में 48 किलोमीटर की दूरी तय करता है, तो शांत जल में नाव की गति कितनी? जल्दी से बताओ, शांत जल में नाव की गति कितनी है, जल्दी से बताओ। क्वेश्चन क्या कह रहा है? सबसे पहले एक बात देखो, एक व्यक्ति धारा के प्रतिकूल 7 घंटे में 42 किलोमीटर जा रहा है। धारा के प्रतिकूल का मतलब होता है अप स्ट्रीम, धारा के प्रतिकूल का मतलब होता है अप स्ट्रीम। अप स्ट्रीम 42 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है 7 घंटे में। अप स्ट्रीम 42 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है 7 घंटे में, तो सात छंग बयालीस, छह किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड है, 6 किलोमीटर। देखो 42 किलोमीटर की दूरी तय, देखो धारा के प्रतिकूल 42 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा 7 घंटे में, तो सात छंग बयालीस, छह किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड है। तथा स्ट्रीम की स्पीड, अच्छा धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल का मतलब होता है डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम, धारा के अनुकूल का मतलब होता है डाउन स्ट्रीम।
down stream down stream 48 kilometre की दूरी 4 घंटे में तय कर रहे हैं, तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, बारह किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड है डाउन स्ट्रीम। तो अप स्ट्रीम बच्चे आपकी स्पीड है 6 किलोमीटर प्रति घंटे और डाउन स्ट्रीम देखो 48 किलोमीटर जा रहे हो 4 घंटे में, तो 12 किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड है। तो बताओ बोट की स्पीड क्या होगी? आप सब जानते हैं बोट की स्पीड कैसे निकालते हैं। बोट की स्पीड कैसे निकालोगे? In still water, in still water कैसे निकालते हैं? क्योंकि सर ये होता है एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड प्लस अप स्ट्रीम आपकी स्पीड। तो एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड है बारह, अप स्ट्रीम कितनी छह, बारह छह अट्ठारह बटे दो, नौ किलोमीटर प्रति घंटे, नौ किलोमीटर प्रति घंटे, नौ किलोमीटर प्रति घंटे आपकी स्पीड है in still water. In still water boat की स्पीड कितनी? नौ किलोमीटर प्रति घंटे, नौ किलोमीटर प्रति घंटे बच्चे आपकी इन स्टिल वाटर आपकी स्पीड है। ठीक है, अगर चेक करना है तो स्ट्रीम की स्पीड कितनी है ये पता कर दो गुरुजी, बताओ स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, कैसे निकालोगे? एक बटे दो डाउन स्ट्रीम आपकी स्पीड माइनस अप स्ट्रीम, तो एक बटे दो, बारह में से छह गया, छह बटे दो यानी तीन किलोमीटर प्रति घंटे, तीन किलोमीटर प्रति घंटे। तो बोट की स्पीड है नौ किलोमीटर प्रति घंटे, स्ट्रीम की स्पीड है तीन किलोमीटर प्रति घंटे। एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर हुआ प्रॉपर, एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया। अभी तक आपने boat and stream का ओवरऑल बेसिक सीख लिया, बेसिक आपने अच्छे से कर लिया। अब बारी आती है क्वेश्चन की। तो ये है पहला क्वेश्चन आज की क्लास का, ये आप लोग करें। बताएं क्वेश्चन क्या कह रहा है। एक नाव धारा के अनुकूल 36 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे का समय लेती है, जबकि समान दूरी धारा के विपरीत 9 घंटे में तय कर लेती है, तो धारा की चाल कितनी है? तो चलिए ये एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दूंगा, आप सभी लोग करके लाइएगा। बताइए क्लास कैसी लगी? क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, एसएससी अड्डा, रेलवे अड्डा 24/7 को सब्सक्राइब कीजिए। और जाने से पहले छोटी छोटी मगर मोटी बातें क्या हैं जानते हैं। वो सभी विद्यार्थी जो तैयारी कर रहे हैं रेलवे एग्जाम की, या बच्चे आप तैयारी करें किसी भी एसएससी एग्जाम की, दोनों लोगों के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आप यहां पर गए, जाके गूगल क्रोम ओपन करो, यहां पर जाके सर्च करो अड्डा 247.com। जैसे ही आप अड्डा 247.com सर्च करेंगे इस तरीके का प्रॉपर पेज ओपन होके आ जाएगा। तो जाइए दोस्तों इस तरीके से गूगल क्रोम ओपन करिए, यहां पर जाइए, सबसे पहले आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे और यहां पर जाके सर्च करेंगे अड्डा 247.com। जैसे ही आप अड्डा 247.com सर्च करेंगे बच्चे इस तरीके का प्रॉपर पेज आपका ओपन हो जाएगा।
यहां पर बच्चे ऑल कोर्सेज पे आके रेलवे पे आना है। वो सभी बच्चे देखो, आप आरपीएफ की तैयारी करें, आप आरपीएफ का बैच ले सकते हैं। एएलपी के लिए देखो तो आप देख सकते हैं कि 29 मार्च से हमारा आरपीएफ का बैच आ रहा है, आप इसको ले सकते हैं। लेकिन 29 तारीख से हमारा एएलपी का बैच भी आ रहा है, आप इसको भी ले सकते हैं। लेकिन बच्चों मेरा पर्सनल सजेशन आपको रहेगा कि आप रेलवे महापैक से जुड़ें। रेलवे महा-, महापैक का खासियत क्या है? अगर आप रेलवे महापैक लेते हैं, यहां बाई नाउ पे गए, डिस्काउंट के लिए कूपन कोड लगाया Y170। जैसे ही आपने बच्चे Y170 code लगाया, 1679 रुपीस में ये रेलवे महापैक बेटे आपका हो गया। इसके अंदर हर वो चीज अवेलेबल है जो रेलवे एग्जाम को क्लियर करने के लिए आवश्यक है, और यहां पर हमने सारे रेलवे एग्जाम्स को एक साथ कवर किया है, चाहे एएलपी हो, चाहे एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, सभी रेलवे एग्जाम्स को डिटेल में अच्छे से कवर किया है, चाहे आपका टेक्नीशियन क्यों ना हो। तो ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है, ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, ज्वाइन करने के लिए आप सभी को अड्डा 247.com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y170 coupon code लगा लेना है। तो गलत कूपन कोड कोई मत लगाइएगा, ठीक है। जैसे आप Y170 code लगाएंगे ये प्राइस और कम हो जाएगा। पूछो कैसे, आप जैसे ही Y170 code लगाएंगे आपको 80% ऑफ मिलेगा, डबल वैलिडिटी मिलेगी, प्लस आपको एडिशनल कॉइन मिलेंगे, उन कॉइन को रिडीम करेंगे तो ये प्राइस और कम हो जाएगा। प्लस ये बच्चे 12 प्लस 12 24 महीने तक वैलिड भी है, देख सकते हैं। यहां पर बच्चे क्या-क्या मिल रहा है, 500 प्लस घंटे की लाइव क्लासेस हैं, ठीक है, 1400 प्लस बच्चे क्या है, टेस्ट सीरीज है, 400 प्लस बच्चे ई बुक हैं, और 4800 प्लस बच्चे क्या है, वीडियो कोर्सेज हैं। इतना कंटेंट आपके लिए अवेलेबल है। कंडीशन केवल एक है कि आप जब भी इसको ज्वाइन करेंगे आप Y170 code के साथ ज्वाइन कीजिए, सो that आपको, आपको जैसे आप Y170 code लगाएंगे आपका रजिस्ट्रेशन मेरे पास रहेगा और मैं आपको अपना मैथ का स्पेशल पार्थ बैच भी यहां पर प्रोवाइड कर दूंगा, जिसमें मैं 150 घंटे मैथ पढ़ा रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट। बस आपको Y170 code लगाकर इसको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। और डबल वैलिडिटी ऑफर है, आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा। प्लस दोस्तों ये तो हो गई रेलवे की बात। वो सभी बच्चे जो एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप ऑल एसएससी एग्जाम देखो, आपको पता है आप सीजीएल के लिए सीजीएल का महापैक, सीएचएसएल के लिए सीएचएसएल का महापैक, एमटीएस के लिए एमटीएस का महापैक, सीपीओ के लिए सीपीओ का महापैक या बैच जो भी लेना चाहे, सिलेक्शन पोस्ट के लिए सिलेक्शन पोस्ट के बैचेस या महापैक आप ले सकते हैं। लेकिन क्यों ना आप एसएससी महापैक ले लें।
अगर आप एसएससी महापैक लेते हैं तो इस, इसका प्राइस कितना है, 2989 यहां पर दिख रहा है। जाइए Y one seven zero code लगा दीजिए। जैसे ही Y one seven zero code लगाएंगे 2729 रुपीस का पड़ेगा। प्लस बच्चे यहां पर क्या क्या मिलने वाला, देखो ध्यान से, ये प्राइस और कम हो जाएगा जब आप Y one seven zero code लगाओगे, कॉइन लगा मिलेंगे। ये 12 प्लस 12 24 महीने तक वैलिड भी रहेगा। ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है, सेम आपको अड्डा twenty four seven dot com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y one seven zero coupon code बच्चे लगा लेना है, ठीक है। जैसे ही आप Y one seven zero code लगाएंगे आपको मिलेगा क्या, 80% तक ऑफ और डबल वैलिडिटी, 80% ऑफ और डबल वैलिडिटी। यहां पर बच्चे आप देख सकते हैं 2000 प्लस घंटे की लाइव क्लासेस हैं, 6000 प्लस टेस्ट सीरीज हैं, 2000 प्लस ई बुक हैं और 10000 प्लस वीडियो कोर्सेज हैं। इतना कंटेंट आपका अवेलेबल है। कंडीशन केवल यह है कि आपको Y one seven zero coupon code लगाना है, तो गलत कूपन कोड कोई नहीं लगाएगा। जैसे आप Y one seven zero code लगाएंगे आपको डबल वैलिडिटी मिलेगी, प्लस मेरा मैथ का स्पेशल बैच मेरी तरफ से आपको फ्री मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप ऑल रेलवे एग्जाम को एक साथ कवर करना चाहते हैं तो आप हमारा रेलवे महापैक ले सकते हैं, एंड ऑल एसएससी एग्जाम के लिए आप हमारा एसएससी महापैक ले सकते हैं। और मैक्सिमम डिस्काउंट और डबल वैलिडिटी के लिए कूपन कोड है वाई वन सेवन जीरो। और दोस्तों अगर कोई ऐसा बच्चा है जो एसएससी प्लस रेलवे दोनों एक साथ पढ़ना चाहता है, वो क्या करे, वो एसएससी प्लस रेलवे का महापैक ले सकता है। 3999 रुपए बेटे इसका प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, अप्लाई कर दो। जैसे ही अप्लाई करेंगे 3651 रुपीस, बल्कि ऐप पे जाओगे कॉइन लगाओगे तो प्राइस और कम हो जाएगा। देखिए कैसे ज्वाइन करना है, ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है, सेम है, आपको अड्डा twenty four seven dot com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y one seven zero coupon code बच्चे आपको लगा लेना है, ठीक है। जैसे आप Y one seven zero code लगाएंगे आपको मिलेगा 80% तक ऑफ और डबल वैलिडिटी, डबल वैलिडिटी। ये प्राइस और कम हो जाएगा, ये अगले 12 प्लस 12 24 महीने तक वैलिड है और इसमें मेरा मैथ का स्पेशल बैच भी मिलेगा, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा एसएससी और पूरा का पूरा रेलवे हमने एक साथ कवर किया है, तो एसएससी प्लस रेलवे दोनों एक साथ आपका यहां पर कवर होगा, ठीक है। कंडीशन केवल यह है कि आपको वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ जाइए और इसमें इनरोलमेंट करा लीजिए, गलत कूपन कोड मत लगाइएगा। वाई वन सेवन जीरो सिंगल ऐसा कोड है जो SSC, railway, bank, even state government exam में भी आप लगाएंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो जाइए वाई वन सेवन जीरो कोड का प्रयोग कीजिए, हमारे साथ जुड़िए और अपना सिलेक्शन लीजिए। तो बताइए भैया आज की क्लास कैसी लगी, जल्दी से बताओ क्लास कैसी लगी।